रुपियों की लालाच इंसान को किस कदर अंधा कर देती है इसकी बानगी प्रताब गड़ में देखने को मिली उन शातिरों ने प्लान तो बहुत सटीक बनाया था लेकिन अफसोस और पुलिस के आगे कुछ कर ना सके और आखिरकार सारे के सारे आरोपी धरे गए इन सातिर बदमाशों ने किसी के खर से सामान हाथ साफ नहीं किया था बलकि पूरा का पूरा ट्रक ही पार लगा दिया था लेकिन पुलिस ने भी आखिरकार सेक्रों किलोमीटर दूर सभी आरोपियों को दबोच लिया नमस्कार मैं हूं मुहम्माद आसम दुलार और आप देख रहे हैं निउस टाइम नीश है यह मामला राजधानी लगनों जो सटे बारा बंकी से लेकर पैताब गर तक फैला हुआ है पुलिस के मुताबिक बारा बंकी में रहने वाले राजकिशोर ने अपने ट्रक में राशन का सावान लोड कर बिहार भीजा था बिहार पहुँच का ट्रक को अनलोड किया गया और वहां से ट्रक में रिफाइंड ओयल लोड किया गया और गाड़ी नाकपुर के लिए रवाना हो गया लेकिन ट्रक ड्राइवर महफूज ने तैय रूट के बजाए दूसरे रूट से जाने की बात कही लेकिन कुछ वक्ते बाद ये ड्राइवर का फोन सिच ओफ हो गया इसके बाद ड्राइवर ने ट्रक माली कराच के शोर को कॉल कर ट्रक के लूटे जाने की खबर दी ड्राइवर महफूज के मताविक प्रतावगड के भुपिया महू ओवर ब्रिज के पास कुछ बदमाशों ने उसकी पिटाई की और ट्रक लूट लिया प्रतावगड में लूट की वारदात को अंजाम दिया था लहाज़ा पुलिस पर सवालिया निशान उठना लाजमी थे पुलिस ने भी अपने सारे घोड़े दोड़ा दिये आखिरकार ट्रक को बरामत करते हुए लूट का खुलासा कर दिया गया पुलिस के मुताबिक इस लूट को विजय और दिलीप ने अंजाम दिया था इना रूपियों में दिलीप ट्रक मालिक राजकिशोर को पहले से ही जानता था पुलिस की माने तो दिलीप और विजय नहीं ड्राइवर महफूस को पांच लाग रुपाई की लालस दी और उसे बांध कर पताबगर में फेक दिया इसके बाद ड्राइवर ने सभी को लूट की जूटी कहानी सुना दी इनके द्वारा जो ट्रक में रिफाइन ओयल था उसको बेचा गया और ट्रक को रानी गेंज के थोला थाना लाल गेंज शेतर के अंतरगत लावारी सालत में खड़ा करके इस परकार से गटना करम रचा गया है तीन अभ्युक्तों को इसमें गिरफतार किया गया है सो परतिशत इसमें माल की बरामदगी की गई है जिसमें सड़े बारा लाग रुपे भी है और जो शेश बचा हुआ समान था वो समान बरामद किया गया है और इन पूरी गटना के समद में हमारे द्वारा पूल टीम को 25,000 रुपे का इनाम दिया गया है फिल्हाल पुलिस ने लूटा गया रिफाइंड ओयल और साथ ही 12,50,000 रुपे नगद परामद की है ये खबर हमारे समधाता दयाशंकर पांडे ने कवर की है आपको हमारी खबर कैसी लगी इसके बारे में कमेंट शेक्षिन में जरूर बताएं अगर आप हमारी खबर फेस्बूक पर देख रहे तो उसको लाइक वो करें और अगर यूटूब पर देख रहे तो सब्सक्राइब करके बैल आइकन्स जरूर दभाएं अमस्कार